शुष्क सेल बनाना शुष्क सेल यानि ड्राइ सेल एक ऐसी बैटरी होती है जिसे आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जा सकता है इसे टॉर्च, ट्रांजिस्टर, रेडियो, कैलकुलेटर, डिजिटल घडियों आदी में विद्यूत के स्रोध के रूप में प्रयोग में लाया जाता है प्रमप्रागत शुष्क सेल में बेलनाकार जिंक बरतन के बीच में एक कार्बन की छड़ लगी होती है इस बरतन में मैगनीज डाय ओकसाइड और अमोनियम क्लोराइट का पेस्ट भरा होता है जब जिंक के बरतन और तांबे की छड़ को तार की सहायता से बल्ब से जोड़ा जाता है तब करंट प्रवाहित होने के कारण बल्ब से प्रकाश निकलने लगता है ऐसे एक सेल की वोल्टेज लगभग 1.5 वोल्ट होती है स्क्रीन पे दिखाए अनुसार आप शुष्क सेल का एक मॉडल बना सकते है आवश्यक सामगरी एक जिंक प्लेट एक कार्बन प्लेट मैगनीज डायोकसाइड स्टार्च पौडर अमोनियम ख्लोराइड रूई गांबे का तार एक बल्ब और एक बल्ब होल्डर थोड़ा सा पानी लेकर उसमें स्टार्च मिलाएं इस मिश्णन को तब तक उबालें जब तक स्टार्च का गाढ़ा पेस्ट न बन जाए स्टार्च के इस पेस्ट में परियापत मात्रा में मैगनीज डायोकसाइड मिलाकर पेस्ट को और गाढ़ा बना लें एक जिंग की प्लेट लेकर उस पर समान रूप से मैगनीज डायोकसाइट का पेस्ट फैलाएं जिंग की प्लेट के आकार का रूई का एक टुकडा लेकर इसे अमोनियम क्लोराइट के संत्रिप्त विलियन में गीला करें इसे पेस्ट की परत पर बिच्छा दें रूई की परत के ऊपर मैगनीज डायोकसाइट की एक और परत फैलाएं मैगनीज की परत के ऊपर तांबे की एक प्लेट रखें अब आपका शुष्क सल्थ प्रयोग के लिए तयार है तांबे के दो तार लें इन तारों का एक एक सीरा दो क्रोकोडाइल क्लिपों से और दूसरा सीरा एक बल्ब होल्डर से जोड़ें एक क्रोकोडाइल क्लिप को जिंक प्लेट और दूसरी को तांबे की प्लेट पर अलग अलग लगाएं ऐसा करने से बल्ब में करंड प्रवाहित होगा और बल्ब जलने लगेगा झाल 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